गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हो आप सभी? I hope आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, कल से काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहे हैं। जब से एक पोस्ट वायरल हो रही है, कोर्ट में एक याचिका लगी है अजीत कुमार नाम से, और उसकी सुनवाई 2 नवंबर को होनी है, जिसके चलते काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रही है पोस्ट। और यहाँ पर उसी से रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहे हैं कि sir इस पर आपने कुछ वीडियो नहीं बनाया अभी तक, तो प्लीज़ वीडियो बनाकर बताएं कि एग्ज़ाम कहीं निरस्त ना हो जाए, क्या एग्ज़ाम 6, 7, 8 को हो जाएगा, क्या फ़र्क पड़ने वाला है इस याचिका से। दोस्तों, ये जो याचिका है अजीत कुमार नाम से किसी शख्स ने लगाई है, क्या मामला है दोस्तों? इसके अंदर 2 से ज़्यादा जिन्होंने फॉर्म भर रखे हैं वो नियमों के विरुद्ध हैं और उनको निरस्त किया जाए, बस यही एक मामला है जिसके चलते ये याचिका लगाई गई है और ये काफ़ी ज़्यादा वायरल दोस्तों पोस्ट हो रही है। और इसकी सुनवाई दोस्तों कोमल गिरी है वो इस सुनवाई करने वाली है, 2 नवंबर को होगी और 2 नवंबर से ये भी बोला कि रेगुलर सुनवाई होने वाली है। यहाँ दोस्तों फैसला क्या आएगा क्या नहीं है वो हमें नहीं पता, वो किसी को नहीं पता है कब क्या होगा, लेकिन जब तक अंतिम फैसला नहीं आता ना दोस्तों, तब तक कोई एक्शन नहीं लिया जाता। ये बात आप समझते हो भली भांति, तो आप चिंता ना करें, सुनवाई होगी, पूरी जांच पड़ताल होगी इसके अंदर, तो कहीं पे भी आपका एग्जाम पोस्टपोन दोस्तों नहीं होगा, चिंता ना करें। सिर्फ आपको आपका ध्यान है वो भटकाने की कोशिश की जाएगी दोस्तों इसी बीच, तो ध्यान को केंद्रित रखना है, अपनी तैयारी को मेंटेन रखना है। आप तैयारी करते रहे, एग्ज़ाम दोस्तों श्योर आपका एग्ज़ाम 6, 7, 8 को होगा, कोई भी बीच में रोड़ा दोस्तों नहीं बनेगी, कोई भी चीज़ दोस्तों चिंता न करें आप। सिर्फ और सिर्फ आपका ध्यान भटकाने की यहाँ पर पूरी कोशिश दोस्तों की जाएगी। तो अपने आप को स्थिर रखना है, अपने दिमाग को स्थिर रख के आपको पढ़ाई करनी है। मैं इतना ही आपको कहूँगा, इन भ्रमित करने वाली सूचनाओं के चक्कर में ना पड़ें, जो होगा वो देखा जाएगा। हमें एग्जाम 6, 7, 8 को देना है और एग्जाम होगा। साथ में ये भी कमेंट आ रहे हैं कि sir हमने 2 से ज़्यादा फॉर्म भर रखे हैं, 2 भर रखे हैं, तो क्या हम एग्ज़ाम दे पाएंगे उनका? देखो सिंपल सी थ्योरी दोस्तों इसके अंदर, मान लीजिए कि दिन है दोनों एग्जाम, तो आप ही बता दीजिए कि एक दिन में कैसे बैठोगे दो जगह, तो एग्जाम तो नहीं दे पाओगे। अगर अलग अलग तारीख को आता है तो एग्जाम जरूर दे पाओगे आप। बस यही थी छोटी सी बात जिसके ऊपर ये मैंने वीडियो बनाया आप सभी के लिए। काफ़ी कमेंट आ रहे हैं कि sir बताओ कुछ, तो मैं फिर यही कहूँगा कि अंतिम फैसला जब तक जब तक नहीं आता है तब तक न तो आप कुछ कह सकते हैं, न ही मैं कुछ कह सकता हूँ, न हमें पता है। और मैं यही कहूँगा फिर कि जब तक अंतिम फैसला आएगा तभी कुछ एक्शन लिया जाएगा। और कहीं ना कहीं ये सिर्फ आपको भ्रमित करने की बातें होंगी। यहाँ पर ज़रूर याचिका लगी है नहीं लगी है उसमें आप न पढ़ें, सिर्फ तैयारी करें, एग्जाम आपका ज़रूर दोस्तों होगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और सब्सक्राइब कर लें दोस्तों हमारे चैनल को अगर नहीं किया है तो अभी तक। जल्द मिलते हैं इसी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।